Hello everyone, study HRM by Disha Chaturvedi channel पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज हम शॉर्ट वीडियो सीरीज़ में HRP यानी कि Human Resource Planning की प्रोसेस को क्लियर करेंगे। इसी तरीके के अन्य इम्पॉर्टेंट वीडियोस के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियोस को लाइक करें एंड स्पेशलाइज्ड कोर्सेज के लिए हमारे telegram चैनल या Watsapp पर हमसे जुड़ें या फिर डिस्क्रिप्शन बॉक्स को चेक करें। काफ़ी सारे स्पेशलाइज्ड कोर्सेज मैंने लॉन्च किए हैं, so be tune to my channel.
HR planning है वो एक स्ट्रेटेजिक प्लानिंग के अंतर्गत आती है, यानी कि जो कंपनी का विज़न एंड मिशन होता है उसके अकॉर्डिंग ही ह्यूमन रिसोर्स की प्लानिंग की जाती है। और सबसे पहले फोरकास्टिंग की जाती है एचआर रिक्वायरमेंट की, यानी कि फ्यूचर में कितने इंडिविजुअल्स की ज़रूरत होगी इसको फोरकास्ट किया जाता है। उसके बाद में कितने इंडिविजुअल अवेलेबल होंगे इसके बारे में फोरकास्टिंग की जाती है और फिर अवेलेबिलिटी और जो रिक्वायरमेंट है उसके बीच का गैप पता किया जाता है। जब हम कंपेयर करते हैं इन दोनों चीज़ों को तो तीन ऑप्शन निकल कर आते हैं। या तो जो डिमांड है यानी कि जो रिक्वायरमेंट है इक्वल होगी सप्लाई के, यानी कि जो अवेलेबिलिटी होगी और रिक्वायरमेंट होगी या तो वो दोनों बराबर होंगे, या फिर सरप्लस ऑफ वर्कर्स यानी कि जो अवेलेबिलिटी होगी वो ज़्यादा होगी जबकि जो रिक्वायरमेंट है वो कम होगी, तो ऐसे केस में सरप्लस ऑफ वर्कर हो जाएंगे। तीसरा केस है, जब हम कंपेयर करेंगे तो तीसरा केस निकल कर आता है शॉर्टेज ऑफ वर्कर्स का, यानी कि जो हमारी रिक्वायरमेंट है वो ज़्यादा होगी और जो अवेलेबिलिटी होगी ह्यूमन रिसोर्स की वो कम होगी। ऐसे टाइम पर शॉर्टेज ऑफ वर्कर्स हो जाएगा। तो अब इन तीनों केसेस में क्या किया जाएगा वो देखते हैं कि अगर डिमांड बराबर सप्लाई है तो फिर कोई भी एक्शन लेने की ज़रूरत नहीं है, कोई भी मैनेजर को कोई भी किसी भी तरीके के एक्शन लेने की ज़रूरत नहीं है। दूसरे केस में जब एम्प्लॉयज़ ज़रूरत से ज़्यादा होंगे यानी सरप्लस में होंगे, ऐसे टाइम पर एचआर मैनेजर को कुछ रिक्वायर्ड एक्शंस लेने होंगे, जैसे कि रेस्ट्रिक्टेड हायरिंग करनी होगी या फिर वर्क आवर्स को रिड्यूस करना है या अर्ली रिटायरमेंट दे देना है या फिर ले ऑफ करना है या डाउन साइजिंग करनी है कंपनी में। इस तरीके के कुछ मैनेजरियल एक्शन लेने पड़ेंगे। यदि शॉर्टेज है वर्कर्स की तो मैनेजर को रिक्रूटमेंट, सिलेक्शन, ट्रांसफ़र, प्रमोशन आदि चीज़ों के थ्रू वर्कर्स की शॉर्टेज को रिकवर करना होगा। तो HRP की जो प्रोसेस होती है उसमें सबसे पहले जो ऑर्गेनाइजेशन के ऑब्जेक्टिव और प्लान होते हैं उसके अकॉर्डिंग ही ह्यूमन रिसोर्स को लिंक किया जाता है, ह्यूमन रिसोर्स की प्लानिंग को ऑर्गेनाइजेशन के ऑब्जेक्टिव और प्लान से लिंक किया जाता है। उसके बाद में जो मैन पावर की रिक्वायरमेंट होगी फ्यूचर में उसको फोरकास्ट किया जाता है। Then man power inventory prepare की जाती है, यानी कि प्रेजेंट में ऑर्गेनाइजेशन में मैन पावर जो अवेलेबल है उसकी इन्वेंट्री उसके बारे में पता किया जाता है।
फिर assessing internal supply of man power, उसके बाद में जो इंटरनल सप्लाई होगी रिक्वायरमेंट के टाइम पर उसको पता किया जाता है। फिर जो मैन पावर गैप होगा यानी कि जो अवेलेबिलिटी है और जो रिक्वायरमेंट है उसके बीच के गैप को पता किया जाता है। Then designing action plans to bridge the gap, और उसके बाद में जैसा मैंने अभी आपको पहले बता चुकी हूँ कि जो एक्शन प्लान्स लिए जाते हैं अकॉर्डिंग टू सिचुएशन, जो गैप होता है या तो जो सरप्लस होगा या शॉर्टेज होगी या रिक्वायरमेंट और अवेलेबिलिटी बराबर होगी, तो जो भी केस होगा उसके अकॉर्डिंग एक्शन प्लान लिए जाएंगे।
वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं। इसके अलावा आपकी क्या-क्या रिक्वायरमेंट्स हैं उनको भी आप कमेंट करके बता सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा हो तो उसको ज़रूर लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा एंड रिसेंट वीडियोस के टाइमली अपडेट के लिए बेल आइकन को क्लिक करना कभी भी ना भूलें। Thanks for watching.